दोस्तों आप लोग ने पुलाव तरह तरह के खाया होंगे लेकिन इससे आसान रेसिपी आपने नहीं देखी होगी बैचलर जो होश्टल होगे रहते हैं वो भी इसे इजी ली बना सकते हैं और खा सकते हैं रेसिपी है 10-12 मिनिट में रेसिपी बनके तयार हो जाएगी तो वीडियो में अंतक रहेगा इस मसाला पुलाव के लिए ठीक है तो सबसे पहले आपको राइस लेना है मैंने बासमती राइस ले आपको इसा भी राइस ले सकते हैं जरूर ये नहीं है कि बासमती राइस हो बट स्टीम राइस लीजेगा ठीक है 200 ग्राम बासमती रहा इसलिए पहले इसे अच्छी तरह वाश कर लिजेगा और 10 मिनट के लिए से भिगो के छोड़ देना है सिंपल प्रोसेस है दो एक पानी से वाश कर लेना है अब आपको क्या करना है कि पानी गरम होनी के लिए पहले रख देना है जैसे मैंने अभी पानी बॉइल होनी के लिए रख दिया है एक लिटर पानी को बॉइल होनी के लिए रख दिया है ये सारा फिर इसमें डाल देना है इसमें नमक डाल देना है धेर सारा लगभग एक चमच और इसे आपको एक कसर रह जाए इतना बॉइल करना है 90 परसेंट ब फूनेंगे, ठिक है, अब सबजीया है मेरे पास, अब देख लीजिये, मैंने गाजल, तीनचमच, तीनचमच प्याज लिया है ये गोभी है कद्धूकस करके ले लिया है तीनचमच, दो से तीन हरी मिर्च एक टमाटर ले लिया है, चार चमच शिमला मिर्च ले लिया है, साथी साथ मटर 4-5 चमच ले लिया है आपके बस और कोई सबजिया है तो वो भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं पर खास बात यह है कि आपको एक खटे ही सब चीजे डाल देनी, यह नहीं कि प्याज अलग से भूनना है, फिर अलग से भूनना है मसाले अलग से भूनना है, कुछ नहीं सीधे डाल देना है, 2-2 मिनट आप इसे पकार लिभी हाई फ्याई फेलीम पे, फिर आपको इसमें ड्राइ मसाले आड़ करने हैं, सुखे मसाले आदा चमद धनिया पाउडर, दो चुटकी गरम मसाला और दो चुटकी हल्दी पाउडर डाल देना है साथी साथ इसमें लालमिज पाउडर आदा चमद डाल देना है उसके बाद इसमें ये पावभाजी मसाला, ये आपको एक चौथाई चमद डाल देना है साथ ही साथ हम इसमें स्वाधनुसा नमक एड़ कर देंगे नमक थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि हमने राइस में नमक पहले ही डाला है अब पानी डालने की जरूत नहीं सबजी आपना मौईस छोड़ेंगी और आपको इसे में भूनना है मटर गल जाना चाहिए ठीक है चार से पाच मिनट लगेंगे इन सबजी को पकने में उसके बाद हम इसमें आधा चमच कसूरी मेथी एड़ कर देंगे और फिर हम यह जो हमारे राइस है हमने जो बॉल किये थे वो सारे राइस आपको इसमें डाल देने अगर आपके बाद बचा हुआ राइस है तो वो भी बेस्ट है इस पुलाओ के लिए अच्छी तरह मिलाते हुए पकाएंगे और एक से दो मिनट में यह अच्छी तरह मतलब मसाले में राइस मिल जाएंगे उसके बाद हम इसके उपर हरा दनिया थोड़ा सा डाल देंगे और फिर से आपको एक मिनट तक इसे पका लेना है हैना एकदम आसान रेसेपी कोई भी बना सकता है बच्चा भी बना सकता है और ठूस तो सकते ही है तो आप लोग जरूर इसे ट्राइब कीजेगा